नमस्कार मित्रों, आज हम पढ़ रहे हैं जायसीकृत महाकाव्य पद्मावत के nagmati ka virah varnan का एक अंश Barah Masa. Barah Masa के अंतर्गत नायिका के पति या प्रेमी के जब बाहर जाने पर बारह मास किस प्रकार से कटते हैं, उसकी ऋतुएं उसे किस तरह से परेशान करती हैं, उसके दुख को कैसे वे बढ़ाती हैं, यही हम Barah Masa में देखते हैं। यहाँ पर पद्मावत के अंतर्गत राजा रत्नसेन पद्मावती की कहानी हम देखते हैं, जो कि उनकी दूसरी पत्नी थी और पहली पत्नी रतनसेन की नागमती थी। तो उनका यहाँ पर विरह वर्णन दिया गया है। आज हम इसी को पढ़ेंगे। आप देख रहे हैं अपना चैनल ज्ञान का प्रकाश Cbse Hindi with MathuraDas. आज हम पढ़ रहे हैं antraa कक्षा बारह की हिंदी ऐच्छिक की पाठ्यपुस्तक, जिसके कविता खंड का आठवां पाठ है, Malik Mohammad Jaysi कृत Barah Masa. देखते हैं पाठ का परिचय। चित्तौड़गढ़ के राजा रत्नसेन पद्मावती के सौंदर्य पर मुग्ध होकर उसे पाने के लिए सिंहल द्वीप, जिसे श्रीलंका कहते हैं, चले जाते हैं। इधर उनके वियोग में उनकी पत्नी नागमती व्यथित होकर अपने हृदय को अपने आंसुओं में डुबो लेती है। वह एक आदर्श भारतीय रमणी हैं जो विरह के ऐसे क्षण में भी अपनी वेदना में सबको अपना सहभागी बनाती हैं। नागमती विरह खंड के अंतर्गत प्रसिद्ध Barah Masa है। वर्ष की प्रत्येक ऋतु किस तरह से नागमती के विरह को और बढ़ाती है, इसे प्रस्तुत करते हुए वेदना की अत्यंत पावन और मार्मिक अभिव्यक्ति की गई है। प्रस्तुत पाठ में जायसी के प्रसिद्ध प्रबंध काव्य पद्मावत के Barah Masa का एक अंश प्रस्तुत किया गया है। यहाँ हम उस अंश से चार पद पढ़ेंगे अलग-अलग ऋतुओं के बारे में। तो देखते हैं, प्रथम पद में प्रेमी के विरह में जल रही विरहिणी नायिका भौरे और कौए के सामने अपनी विरह व्यथा को वर्णन कर रही है। दूसरे पद में ठंड की ऋतु आने पर प्रेमिका के शरीर प्रेमिका के शरीर के कपकपाने तथा उसके हृदय के कांपने का सजीव चित्रण किया गया है। तीसरे पद में वर्षा ऋतु के आने पर बरसात और हवा के कारण नायिका नागमती की विरह की आग और तेज हो जाती है। और अंतिम चौथे पद में फागुन की ठंडी हवा ठंड को दोगुना कर देती है। सभी फागुन के रंग में आनंदित हो रहे हैं, किंतु लोगों को आनंदित देख नायिका नागमती विरह की अग्नि में और अधिक जल जाती है।
पहला पद पढ़ेंगे। अगहन देवस घटा निसिबाड़ी, दूभर दुख सो जाए किमिकाड़ी। अब धनी देवस विरह भराती, जरे विरह ज्यों दीपक बाती। कांपा हिया जनाबा सियू, तो पे जाए होई संग पियू। घर घर चीर रचा सब काहू, मोर रूप रंग ले गा नाहू। पलटिना बहुरा गाजो बिछोई, अबहु फिरे फिरे रंग सोई। सियरी अग्नि विरहिनी हिय जारा, सुलगी सुलगी दगधे भय झारा। यह दुख दगध न जाने कंतु, जोबन जरम करे भस्मंतु। पियसो कहे पियसो कहेहु संदेश ना, ए भवरा एकाग। सो धनी विरही जरी गई, तेहिक धुआं हम लाग। ये जो चार पंक, जो अंतिम की दो पंक्तियां, ये बहुत प्रसिद्ध पंक्तियां कही जाती है जायसी जी की। तो देखते हैं प्रथम पद का की व्याख्या। कवि कहता है कि विरह में चूर नायिका ठंड के मौसम में वियोग से आतुर होकर कहती है कि अगहन के महीने की रात में काली काली घटाएं बड़ी चली आ रही हैं। उसी प्रकार नायिका का विरह रूपी दुख भी लगातार बढ़ता जा रहा है। नायिका कहती है कि मैं विरह रूपी दुख को कैसे दूर करूं, अपने पति बिना यह रातें काटी नहीं जाती, उसे कोई रास्ता नहीं सूझ रहा। वह कहती है कि वह कहाँ जाए, क्या करे, उसे कुछ भी समझ नहीं आता। आगे वे अपने प्रियतम से कहती हैं कि तुम्हारी पत्नी अगहन के इन ठंडे दिनों में वियोग में ऐसे जल रही है जैसे दिए की बत्ती जलती है। उसका हृदय कांप रहा है। यह विरह के दिन उससे कटते नहीं। ठंड के ऐसे मौसम में यदि प्रिय पास हो तो उसके हृदय को चैन मिले। प्रत्येक घर में प्रत्येक व्यक्ति गर्म वस्त्र ओढ़कर आनंद से सो रहा है, लेकिन हे मेरे नाथ, मैं व्याकुल हूँ, मैं व्याकुल हूँ। तुम जो गए तो लौट कर फिर नहीं आए, अब तो लौट कर आ जाओ। मेरा यह सुंदर रूप किस काम का, यह ठंडी आग तुम्हारी प्रियतमा के दिल को जलाती रहती है। तुम मेरे दुख को क्या जानो, यह विरह की अग्नि मुझे पल पल जला रही है। नायिका अपने विरह को प्रस्तुत करने के लिए कोए और भंवरे से कहती है कि हे कोए, हे भंवरे, मेरा यह संदेश मेरे प्रियतम तक पहुंचा दो कि तुम्हारी प्रियतमा तुम्हारे विरह में जली जा रही है। जली क्या जा रही है, जल चुकी है। उसकी नायिका विरह रूपी अग्नि में, उसकी अर्थात नायिका की विरह रूपी अग्नि में जलने से जो धुआं उठा वही धुआं हमें लग गया है, इसी कारण हम दोनों काले हो गए हैं।
दूसरा पद पढ़ते हैं। पूस जाड़ थर थर तन कापा, सूरज सूरज जड़ाए लंक दिस तापा, विरह याड़ भा दारुण सियू, कंपी कपी मरो लेहि हरि जीव, कंत कहाँ हो लागो हियरे, पंत अपार सूझ नहीं नियरे। सौर सुपेति आवे जूड़ी, जानो सेज हिवन हिवंचल बूढ़ी। चकई निसी बिछरे दिन मिला, हौ निसी बासर बिरह कोकिला, रैनी अकेली साथ नहीं सखी, कैसे जियो बिछोड़ी पखी। विरह सिचान भवे तन चाड़ा, जियत खाए मुए नहीं छाड़ा। रकत डरा मासू गरा हाड़ भई सब संख, धनी सरस होई ररी मुई आए समटेऊं पंख। व्याख्या देखते हैं। कवि कहता है कि पूस के महीने में इतनी सर्दी पड़ रही है कि शरीर थर थर कांप रहा है, शरीर उसका थर थर कांप रहा है। ऐसे में सूरज भी ठंडा हुआ मालूम होता है, मानो वह दक्षिण दिशा की ओर चला गया हो। भयंकर ठंड उस विरहिणी नायिका की विरह वेदना को और बढ़ा रही है। ठंड के कारण प्रत्येक जीव, प्रत्येक प्राणी कांपते कांपते मर रहे हैं। नायिका कहती है कि मेरे प्रिय तुम कहाँ हो, ऐसे में यदि तुम आकर मेरे कलेजे से लग जाओ तो मुझे कुछ चैन मिले। यह पथ बड़ा लंबा है, ऐसे में मुझे कुछ भी सूझ नहीं रहा। मेरी ओढ़नी हल्की होने के कारण मुझे बहुत ठंड लग रही है। ऐसा मालूम होता है कि जैसे उसकी सैया अर्थात सोने का स्थान बर्फ में डूब गया हो, अर्थात उसका बिस्तर भी बर्फ के समान ठंडा लगता है। चकवा चकवी रात को बिछड़कर दिन में मिल जाते हैं। वह उदाहरण दे रही है, चकवा चकवी रात को बिछड़कर दिन में मिल जाते हैं। कोयल भी रात दिन विरह वेदना से तड़पती रहती है, उसे अकेले ही रात बितानी पड़ती है। उसका प्रिय उसके साथ नहीं होता। ऐसा बिछड़ा हुआ पक्षी पक्षी कैसे जिए। दूसरी ओर विरह में व्याकुल पक्षी भी जो मरे हुए प्राणियों को खाता है, वह इस ठंड में जिंदा प्राणियों तक को नहीं छोड़ रहा। खून सूख गया है, मांस गल गया है, हड्डियां संग के समान पतली हो गई हैं। सारस की पत्नी भी चीख चीख कर कह रही है कि मैं मरी जा रही हूँ, आकर मेरे पंख समेट लो। अर्थात विभिन्न पक्षियों को आधार बनाकर विरहिणी नायिका अपनी विरह वेदना को प्रस्तुत करती है। तीसरा पद पढ़ते हैं। लाग्यो महापरे अब पाला, विरह काल भयो जड़ काला, पहल पहल तन रुई जो झापे, हई हैली हैली अधिको हिय कापे, आई सूर होई तपुरे नाहा, ते बिनु जाड़ न छूटे महा। एही मास उपजे रस मूलु, बिरह पवन होई मारे झोलो झोला।
नैन चुबई जड़ माहुट नीरू, ज्ञ नहीं हार रही हुई डोरा। टूटही बुंद परही जस ओला, ते चल अंग लाग सर चू चीरू। केहिक सिंगार को पहिर पटोरा, तू सो भंवर मोर जोबन फूल फूलू। तुम बिन कंत धनी हरहुई हरुई तन, तिनुवर भा डोल। तेहि पर विरह जराई के चहे उड़ावा झोल। देखते हैं व्याख्या। वियोग में आसक्त नायिका कहती है कि अब माघ का महीना शुरू हो गया है और पाला अर्थात ओस पड़ने लगी है। ऐसे समय उसे ऐसा लगता है कि मानो उसकी मृत्यु हो गई हो। पहले पहले तो शरीर पर रुई, रजाई आदि डालने पर और भी अधिक ठंड लगती है और शरीर में कपकपी उत्पन्न हो जाती है। सूरज के निकलने पर सूरज के निकलने पर पति को गर्मी लगती है और उसके बिना माघ में जाड़ा दूर नहीं होता, सर्दी नहीं मिटती। माघ के इस महीने में पेड़ों की जड़ों में रस उत्पन्न होता है, सारी वनस्पतियों में भी रस पैदा होने लगता है। ऐसी स्थिति में विरह की हवा नायिका को झकझोर देती है और अधिक दुख देने लगती है। पति के वियोग में आंखें इस प्रकार बसने लगती हैं मानो जैसे घनघोर बादल बरस रहे हों। ठंड के कारण गर्दन तक नहीं हिलती। ठंड के कारण गर्दन अकड़ जाती है और वह हिलती नहीं। ऐसा लगता है जैसे कोई धागा हिल रहा हो। बूंद गिरती है तो ऐसा लगता है मानो ओले पड़ रहे हों। विरह में डूबी नायिका के आंसू जब वस्त्रों पर गिरते हैं तो ऐसा लगता है मानो कि बाण बनकर शरीर को चीर रहे हों। ऐसे में रेशमी वस्त्रों का श्रृंगार नायिका किसके लिए करे? वह कहती है कि मेरे प्रिय ही जब मेरे पास नहीं तो इन रेशमी सुंदर वस्त्रों को पहनने से क्या लाभ। मेरा यह यौवन अर्थात युवावस्था फूल के समान है और तुम भौरे के समान हो। भौरा एक फूल से दूसरे फूल पर मंडराता है, फूलों का रस चूसता है और उड़ जाता है। वे आगे कहती हैं कि तुम्हारे बिना तुम्हारी पत्नी इस शरीर से हार गई है और कमजोर हो गई है। उसका शरीर तिनके के समान हिलता रहता है। इस पर विरह रूपी अग्नि भी उसे जला रही है। ऐसा लगता है मानो वे नायिका को उड़ा देना चाहती है, अर्थात समाप्त कर देना चाहती है। वह कहती है कि विरह की अग्नि में मैं जल रही हूँ, तुम आकर अपनी प्रिय प्राण प्यारी को बचा लो। अब देखते हैं अंतिम पद, चतुर्थ पद। फागुन पवन झकोरे बहा, चौगुन सिंह जाय किमि सहा। तन जस पियर पात भा मोरा, बिरह न रहे पवन हुई झोरा। तरिबर झरे झरे बन ढाखा, भय अन पत्त फूल फर साखा। करिन बनाफती किन हुलासु मो कह भा जग दून उदासु। फाग करई सब चाचरी चोरी, मोहि जिय लाए दीनी जसि होरी। जो पे पियही जरत अस भावा, जरत मरत मोहि रोस न आवा। रात्यूं देवस एह मन मोरे, लागो कंत छार ज्यों तोरे। यह तन जारो छार के कहो कि पवन उड़ाए, मकुते ही पा मारग होए परो कंत धरे जहाँ पाँव। यह जो पंक्तियां हैं दोनों, यह भी बहुत प्रसिद्ध हैं, इन्हें जरूर ध्यान रखें आप। तो देखते हैं व्याख्या। फागुन की हवा नायिका को झकझोर रही है, उसके चलने से ठंड चार गुनी बढ़ गई है। ऐसी ठंड कैसे सही जाए, क्योंकि प्रिय के बिना यह पवन अत्यंत दुख देने वाली है। मेरा शरीर तो पत्ते के समान हो गया है, जैसे हवा पत्ते को उड़ा ले जाती है, ऐसे ही मेरे तन को यह उड़ा ले जाए तो विरह अर्थात प्रिय से बिछड़ने का जो दुख है वह ना रहे। वृक्ष झड़ने लगे हैं, जंगल में ढाक के पत्ते झड़ने लगे हैं, वृक्षों की टहनियाँ फल फूल और पत्तों से रहित हो रही हैं, सारी वनस्पतियां जैसे उदास हो गई हैं। यह सब जैसे मुझे कहने कहते हैं कि संसार में उदासी दुगनी होकर छा गई है। सभी लोग फागुन में खेलते हुए सब एक दूसरे को रंग लगा रहे हैं, लेकिन मेरे मन में तो जैसे होली जल रही है। प्रिय से अलग होने कर होकर मेरे भाव भी जल रहे हैं। जलते मरते हुए भी मेरे मन में क्रोध नहीं आ रहा। बस दिन रात इसी तरह के भाव उठते रहते हैं कि अपने पति को छोड़कर मैं कहाँ जाऊं। विरहिणी नायिका अंत में कहती है कि इस शरीर से या तो प्राण छूट जाए या हवा उसे उड़ा ले जाए। जहां मेरे प्रिय के पांव पड़े हों उस रास्ते पर चली जाऊं, क्या पता मुझे मेरे प्रिय मिल ही जाए। तो यह था पाठ Barah Masa. देखते हैं भावानुकूल भाषा का प्रयोग किया गया है, बोलचाल की अवधि भाषा का प्रयोग हुआ है, विभिन्न अलंकारों की सुंदर छटा दिखी है। कवि ने विरहिणी नायिका नागमती की विरह वेदना को अत्यंत मार्मिक रूप में प्रस्तुत किया है। प्रस्तुति प्रस्तुत Barah Masa हिंदी का सबसे प्रसिद्ध Barah Masa है। तो आप देख रहे थे अपना channel Cbse Hindi with Mathuradas, ज्ञान का प्रकाश Cbse Hindi with Mathuradas. हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को फॉलो करें। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो कमेंट्स करके अपने मैसेज के द्वारा आप हमें अवश्य बताएं। हमारा प्रोत्साहन हमें इससे प्रोत्साहन मिलेगा और अच्छी वीडियो बनाने के लिए हम हम और मेहनत कर सकेंगे। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, ऐसे ही देखते रहिए। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।